नमस्कार नगरी नियूस के स्पेशल प्रोग्राम चुनावी नगरी में आपका स्वागत है पिछली कड़ी में हमने बात खीती नौहर विधानसबा सीट पर चुनावी समिकर्णों के बारे में और आज बात करते हैं राजस्तान की उस सीट के बारे में जिसे जाटो का गड़ भी कहा जाता है जी हां मैं बात कर रही हूँ जायल विधानसबा सीट के बारे में जायल विधानसबा शेत्र से कॉंग्रेस पार्टी ने एक बार फिर विधायक मंजु देवी को मौका दिया है तो वहीं बीजेपी ने डॉक्टर मंजु बागमार को अपना उमीदवार घूशित किया है विधानसबा चुनाव 2018 में कॉंग्रेस को राजिस्तान में कामियावी मिली थी और वहीं बीजेपी को पीछे रहना पड़ा था कॉंग्रेस के वरिष्टतम नेताओं में शुमार होने वाले अशोग गैलोत को एक बागमार फिर मुख्यमंत्री पद की शपत दिलाई गई थी और इस समय वे एंटी इंकममेंसी की लहर के बावजूद अपनी सरकार की कल्यानकारी योजनाओं की भूते लगातार दूसरा कारेकाल हासिल होने की उमीद कर रहे हैं वहीं दूसरी और बीजेपी भी अशोग गैलोत की सरकार की भरष्टाचार और लगातार बढ़ते आरोपों के मुद्दों को लेकर जोडशोड से प्रचार अभ्यान में जुटी हैं और उसे भी पूरी उमीद है कि राजस्तान की जनता द्वारा हर पाँच साल में सत्ता बदलने की परिपाटी जारी रही और इस बार उन्हें काम्याबी जरूर हासिल होगी बात करें पिछले साल यानी 2018 की चुनावों की तो जायल विदानसभा सीट पर 2018 की विदानसभा चुनावों में पुल 2,32,856 वोटर मौजूद थी जिनमें से 78,415 में कॉंग्रेस उम्मीदवार मंजू देवी को वोट दे कर जिताया था तो वहीं बीजेपी उम्मीदवार डॉक्टर मंजू बागमार 32,200 वोटों के साथ तीसरे स्थान पर रही थी जायल में कॉंग्रेस को 71 प्रतीशत और बीजेपी को 29 प्रतीशत जनता का समर्दन प्राप्त है इस सीट पर कुल 2,45,000 वोटर्स हैं यह सीट जाती है आकडों क के मताबिक जात बहूल्य सीट मानी जाती है जिनमें ऐसी वर्क काफी प्रभावी है लेकिन यह सीट ऐसी वर्क के लिए रिजर्व घोशित की गई है यहां करीब 80,000 वोटर्स जात हैं मुस्लिम वर्क के वोटर्स 15,000 हैं वहीं OBC के बात करें तो यहां 50,000 OBC वोटर्स हैं और ब्रामन वर्क के 12,000 वोटर्स हैं दनगरी न्यूज में अभी के लिए बस इतना ही अगले एपिसोड में बात करेंगे उन विदानसवा शेत्र की जिस पर दोनों ही प्रमुक पार्टियों की नज़रे सबसे ज्यादा टिकी हुई है नमस्कार